हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। तो हमारा लेसन कौन सा चल रहा था? रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। हाँ, रासायनिक अभिक्रिया को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? केमिकल Chemical Reaction. और समीकरण को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इक्वेशन। यानी कि हमारा लेसन कौन सा है? Chemical Reaction and equation. समझ गए? चलिए आगे हम रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार देख रहे थे। रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार में हम आगे डिस्कस करते हैं फिर। चलिए मैं हो जाता हूँ छोटा, मैं हो जाता हूँ साइड में। अब आगे देखते हैं। अब ये फिगर बनाना था ना आपको, ये वाला बनाया कि नहीं बनाया? ये फिगर बनाया कि नहीं बनाया भाई? बनाना है कॉपी तभी भेजना, इससे फिगर बना होना चाहिए तभी मेरे पास भेजना, ठीक है। चलो आगे देख लेते हैं। प्रकाशिक वियोजन हो गया था, ऊष्मा शोषी नहीं हुआ था। चलो यहीं से देखते हैं, चलो चलो यहीं से देखते हैं, यहीं से देखते हैं। हाँ। ऊष्मा शोषी अभिक्रिया। ऊष्मा शोषी अभिक्रिया जिन अभिक्रियाओं में अभिकारकों को तोड़ने के लिए ऊष्मा, प्रकाश या विद्युत ऊर्जा की आवश्यकता होती है, क्या कहलाती हैं? ऊष्मा शोषी अभिक्रिया कहलाती हैं। ऐसे आपको लिख लेना है। वीडियो को बैक करके देख लिया करो, रोक लिया करो, ठीक है, लिखने के टाइम एक बार वीडियो देख के समझ लिया करो सब कुछ, और एक बार रोक रोक के वीडियो को देख लिया करो, लिख लिया करो, ठीक है बेटा। ऐसे किया करो। शोषी मतलब शोषण करना, मतलब ऊष्मा लेना, हाँ, किसी चीज़ को शोषण करना, मतलब यहाँ पे ऊष्मा का शोषण होता है। ऊष्मा चाहे प्रकाश, प्रकाश में हो, चाहे विद्युत ऊर्जा के रूप में हो, चाहे ऊष्मा ऊष्मा के रूप में हो, मतलब ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है ना। यहाँ पे ऊर्जा ली जाएगी, क्या ली जाएगी? ऊर्जा ली जाएगी। मतलब इन अभिक्रियाओं के होने, अगर इन अभिक्रियाओं को आप करवाना चाहते हैं तो ऊर्जा आपको इस बाहर से देनी पड़ेगी। बात समझ में आई? ऊर्जा आपको बाहर से देनी पड़ेगी, ठीक बेटा जी, समझ गए? समझ गए ना? चलो समझ गए होंगे अब। तो आगे रिएक्ट इसका क्या अंश अभिक्रिया है? ऊष्मा शोषी अभिक्रिया में बेटा जी इसका उदाहरण नहीं लिखा है क्या? विस्थापन अभिक्रिया देखो, देखते हैं। हमारा लेसन भी वैसे ख़त्म होने वाला है। चलो अच्छी बात है। इसका उदाहरण होना चाहिए था। ऊष्मा क्षेपी बताया था ना मैंने पहले, ऊष्मा क्षेपी ये अभिक्रिया है। ऊष्मा इनमें निकल, इनमें ऊष्मा क्या होती है? ऊष्मा निकलती है। इनमें ऊष्मा क्या होगी? इनमें ऊष्मा ली जाएगी, इनमें तो ऊष्मा ली जाएगी। चलो अच्छा, मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। देखो उनमें क्या लिखा था? प्लस ऊष्मा, प्लस ऊष्मा लिखा था ना, वो आगे मात्रा नहीं आएगी उधर, चलो फिर इधर से लिख देता हूँ। प्लस ऊष्मा लिखा था ना, देखो ऊष्मा क्षेपी वाले में प्लस मतलब ऊष्मा ले, उसमें ऊष्मा निकल रही है, ऊष्मा क्या हो रही है, निकल रही है, ऊष्मा क्या हो रही है, निकल रही है। इन अभिक्रियाओं में हमेशा क्या लिखा रहेगा, माइनस ऊष्मा। क्या लिखा रहेगा, माइनस ऊष्मा। चलो मैं उस, उसी के उदाहरण से समझा देता हूँ, ठीक है, एक मिनट। चलो यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या लिखा है, प्लस ऊष्मा लिखा है। ये कौन सी अभिक्रिया, ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया। जब ऊष्मा निकलती है तो उसे कैसे दिखाते हैं, प्लस लगा के ऊष्मा लिख देते हैं। जब अभिक्रिया ली जाती है तो उसमें वहाँ पे माइनस लगा के ऊष्मा लिख देते हैं, ठीक है, माइनस लगा के ऊष्मा लिख देते हैं। अब उदाहरण उनके फिलहाल ये वाले नहीं होंगे, ये वाले उदाहरण नहीं होंगे, मैं उदाहरण लिखे देता हूँ। अच्छा चलो आओ, यहाँ पे उदाहरण लिख लेंगे हम, कौन सा लिख लेंगे, क्या उदाहरण लिख लेंगे, मीथेन को जलाना है जैसे तो ऊष्मा देनी पड़ेगी, कार्बन, हाँ सी ओ टू लिख लेंगे, C O two plus H two O लिख लेंगे, ठीक है। क्या कर देंगे, मीथेन बन जाएगी, यहाँ पे मीथेन बन जाएगी, ठीक, मीथेन बन गई। ओके बेटा जी, अब मीथेन बन ही गई है तो माइनस क्या होगा, अब यहाँ पे ऑक्सी, ऑक्सीजन निकल जाएगी, ऑक्सीजन निकल जाएगी और माइनस ऊष्मा लिख देंगे आप। ये बैलेंस नहीं है, ये बैलेंस नहीं है आपके बैलेंस करने के लिए देखो कार्बन एक यहाँ पे है, एक कार्बन यहाँ पे, कार्बन बैलेंस है, ऑक्सीजन देखो दो एक तीन है, यहाँ पे देखो कितने हैं, कम है, तो यहाँ पे दो लगा लो, यहाँ पे क्या लगा लो दो। थोड़ा दूसरा मिटा देते हैं हम, मिटाने के बाद थोड़ा सही कर देते हैं हम। तो यहाँ पे क्या लगा लो, यहाँ पे प्लस, यहाँ पे दो लगेगा। अब हाइड्रोजन देखो दो दूनी चार हो गए, अब हाइड्रोजन यहाँ पे देखो चार है, है ना हाइड्रोजन चार, तो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन देखो कितने हो गए, दो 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 चार, दो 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 चार, दो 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 चार, चार करने के लिए क्या करें, यहाँ पे दो से गुणा कर दिया, ऑक्सीजन सब बैलेंस हो गए। अब इसके लिख लेना, हाँ। चलो आगे देखते हैं, अगला कौन सा है, द्विविस्थापन अभिक्रिया, विविस्थापन अभिक्रिया। विस्थापन मतलब कोई चीज़ विस्थापित हो जाना, कोई चीज़ किसी चीज़ का हट जाना, है ना, यही तो है। इस क्या परिभाषा है इसकी, इन अभिक्रियाओं में अधिक क्रियाशील तत्व कम क्रियाशील तत्व को उसके यौगिक से विस्थापित कर देता है। जैसे एफ ई, एफ ई किससे क्रिया कर रहा है, C U S O four, C U S O four को क्या बोलते हैं, कॉपर सल्फेट बोलते हैं, कॉपर सल्फेट बोलते हैं। यहाँ पे रिएक्शन हुआ तो एफ ई सी यू के जगह पे आ गया, आ गया ना, देखो एफ ई सी यू की जगह पे आ गया प्लस सी यू, कॉपर अलग हो गया, मतलब एफ ई कॉपर से ज़्यादा क्रियाशील था, एफ ई कॉपर से ज़्यादा क्रियाशील था, इसलिए उसने उसकी जगह ले ली। वो ज-, ये समझो वो ज़्यादा शक्तिशाली था, वो ज़्यादा दमदार था, उसने उसके, उसे उसकी सीट से उठा के उसकी जगह पे वो बैठ गया। ठीक है, अब दो लोग आए, दो लोग, एक ज़्यादा पावर वाला होगा तो वो, वो कुर्सी अपनी दे, दे देगा दूसरे वाले को, उससे ज़्यादा पावरदार है वो। ठीक है, ऐसे समझ। अब कौन ज़्यादा पावरदार होगा कौन कम पावरदार होगा ये कैसे जानेंगे सर? ये जानने के लिए हम अगले, अ, बा, अ, जो अगला लेसन होगा हमारा उसमें हम सक्रियता श्रेणी पढ़ेंगे। जब सक्रियता श्रेणी पढ़ेंगे लेसन में तब समझ में आएगा कौन सी धातु ज़्यादा क्रियाशील होगी कौन सी कम। ठीक है, अभी नहीं, चलो ठीक है, फिर समझ गए ना। तो ये, ये द्विविस्थापन अभिक्रिया का उदाहरण लिख लेना, और ये, ये, ये जो लिखा है देखो ये भी लिख लेना, ये अलग से लिखना है आपको। लोहे की कील पर भूरे रंग की कापर की परत जम जा, जम गई है और सी यू एस ओ फोर के नीले विलयन का रंग हरा हरा और F E S O four के निर्माण कारण हो गया है। ठीक है, ये यहाँ पे इसी की व्याख्या कर रहा है। ठीक है, इसी की व्याख्या कर रहा है। क्या कह रहा है क्या? लोहे की कील पर भूरे रंग की कापर की परत जम गई है। ठीक, और सी कॉपर सल्फेट के नीले विलयन का रंग यही अफीम के कारण हो गया है। अच्छा, कॉपर सल्फेट जो है ऐसे ही था ना, जो यहाँ पे, अब यहाँ पे ये एक्सपेरिमेंट है एक तरह की, स्टैंड है, परख नली है, परख नली में है धा, ये धागे से कील, कील लोहे की कील लटका दिए हैं, कॉपर सल्फेट के विलयन में डाल दिए थे इसको, लोहे के कील लटकाए हैं। तो अब जो कॉपर था, का, जो कॉपर सल्फेट का विलयन था, कॉपर सल्फेट का विलयन C U S O four C U को जो का यहाँ पे लोहे की लो, एफ ई की है ना, एफ ई को आयरन बोलते हैं, आयरन मतलब लोहा, लोहा था, तो यहाँ पे ये हटा दिया तो ये तो बाहर हो गया कॉपर सल्फेट विलयन, ये बाहर हो के कहाँ गया, लोहे की जो कील थी उस पर जम गया, लोहे की जो कील थी उस पर जम गया, का जम गया, और यहाँ पे लोहे के जो लोहा था वहाँ से निकला, ठीक है, कुछ परमाणु निकले होंगे, एस ओ फोर से रिएक्ट कर लिए होंगे, एस ओ फोर से रिएक्ट किए ना, तो इसका विलयन का रंग क्या होता है, अब विलयन तो कॉपर सल्फेट था, विलयन क्या बनने लगा, आयरन सल्फेट बनने लगा। ठीक है, है ना, है ना, फेरस सल्फेट इसे बोलते हैं ना, फेरस सल्फेट बोलते हैं। जब का एफ ई कितनी दिखाए, दो ऑक्सीकरण संख्या दिखाता है, एफ ई के ऊपर जब प्लस दो आए तो क्या कहेंगे, फेरस कहेंगे। जब एफ ई के ऊपर प्लस तीन आए तो उसे क्या कहेंगे, क्या कहेंगे, फेरिक कहेंगे। ठीक, यहाँ पे प्लस दो दिखाता है, माइनस दो इस पर होता है, प्लस दो इस पर होता है। ये चीज़ें नहीं समझ में आती तो आपने नाइन्थ में कम नहीं पढ़ाई की है। ठीक है, नाइन्थ वाले वीडियो देखते रहो, फिर नाइन्थ वाले से भी समझो। ठीक है, मैं वहाँ पे ये सब चीज़ें समझाऊंगा, नाइन्थ में पढ़ा रहा हूँ मैं वहाँ पे।
समझ गए फिर क्या हुआ था यहाँ पे, यही चीज़ हुई थी। अच्छा, अब ये रिएक्शन फिलहाल अलग चीज़ है, ये रिएक्शन में बताया जा रहा है सिर्फ कि हाँ जिंक कॉपर से अधिक क्रियाशील है, इसलिए जिंक भी कॉपर को क्या होता है, हटा दे रहा है। देखो कॉपर बाहर हो गया, जिंक ने स्थान ले लिया कॉपर का, ठीक है। ये रिएक्शन मत लिखना, कोई जरूरी नहीं। बात समझ, द्विविस्थापन अपक्रिया का ये भी उदाहरण है, वैसे द्विविस्थापन अपक्रिया का ये भी उदाहरण है, ठीक, विस्थापन। अब ये वाला लिख लेना, ये वाला लिख के ये, ये इतना इतना लिख लेना, पॉइंट बना लेना फिर, ठीक, समझ में आ जाएगा। ये वाला बना लेना, स्टैंड लगा देना इसी तरह, ठीक, समझ में आ गई बात। चलो आगे चलते हैं, फिर से देख लेना वीडियो, समझ में आ जाएगा। अब है द्विविस्थापन, क्या है, द्विविस्थापन है। अब ये, ये इतना अगले वीडियो में रख लेगा बेटा, अगले वीडियो में एक वीडियो में पूरा हो जाएगा, फिर ज़्यादा बचा नहीं है। हाँ चलो इतना अगले वीडियो में देख लेंगे। हाँ चलो, तो, तो वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, लोगों तक पहुंचाएं, अपने दोस्तों तक पहुंचाएं, जो भी हो नौवीं दस दसवीं में, हाँ नौ से बारह हमारे चैनल पर पढ़ाई हो रही है, Mind Blowing Classes नाम है चैनल पे, कोई भी यूट्यूब पे सर्च मारे तो आ जाएगा, नहीं तो इतना लिख दे chemistry by Gyanendra Yadav, chemistry by Gyanendra Yadav search मार ले यूट्यूब पे, बस वीडियो मिल जाएंगे उसको, हमारे यहाँ चैनल मिल जाएगा, तो देख सकता है कोई भी कहीं भी कौन, ठीक। तो चलते हैं फिर, टेक केयर, बाय बाय और ऑल द बेस्ट।